हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए कर लेते हैं वीडियो का स्टार्ट। और गाइज़ यहाँ पे बना रही हूँ मैं छोटी सी सिंपल सी रेसिपी, तो जिसको आप देख करके ज़रूर ट्राई करेंगे, मुझे यकीन है पूरा। तो यहाँ पर मैंने ले लिए चार पांच आलू बॉयल किए थे मैंने, और इसमें कुछ टमाटर कट किए मैंने, दो टमाटर कट किए गाइज़, और धनिया कट किया है, मटर लिया है, उसमें मैंने नमक डाल दूँगी और मिर्च डाल दूँगी इसमें। और पहले से मैंने दो तीन मिर्च इसमें काट करके डाल रखी हैं गाइज़, और थोड़ा सा धनिया पाउडर और हल्का सा हल्दी पाउडर डालूँगी, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं डालूँगी। और इसमें डालूँगी हींग, इसी के साथ ऐड करना है गाइज़। वो बस इसको थोड़ा अच्छे से मैं हाथ से मिक्स कर लूँगी। और गाइज़ इस रेसिपी को प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि ये देखिए होता। और गाइज़ मेरी थोड़ी तबीयत भी ख़राब थी, इसलिए कुछ मन नहीं था करने का, और बच्चों को लगी है काफ़ी भूख, तो मैंने सोचा चलिए। तो जी हाँ, जो रात को हम रोटियां घर में हमारे बच जाती हैं, तो आज मैं बताऊंगी कि कैसे उनको यूज़ करना है। तो मैंने ले ली है गाइस चार रोटी, और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऑयल लगा लिया है। और अब मैं देखिए कैसे बता दूँ, यहाँ मेरे साथ वीडियो में बने रहें। तो यहाँ पे रोटी में एक प्लेट में रोटी ले लूँगी। यहाँ पे मैंने ऐसे लिए, आप घी में भी बना सकते हैं, आप रिफाइंड में, सरसों में बना सकते हैं, बट अच्छे लगते हैं ये। तो यहाँ पे मैंने ले लिया रोटी, और रोटी पे गाइस मैंने कुछ नहीं लगाया है, सिर्फ रोटी में जो था मैंने ये आ, जो आ, जो मैंने सारे आ, मिक्स करके आलू रखे हैं, तो इसमें स्टफिंग जो है सारी आ, इनको मोड़ करके अच्छे से दबा करके मैं कढ़ाई में रख दूँगी। और थोड़ी सी रोटी गाइस खुल गई थी, तो अभी देखिए बहुत अच्छे से हो जाएगी है। तो फिर मैंने दूसरी भी रख दी, और ज़्यादा तेल नहीं लगाया गाइस मैंने, हल्का ही लगाया है। और इसको मैं रख दूँगी लो फ्लेम पे गाइस, और जितना आप इसको लो फ्लेम पे पकाओगे ना तो बहुत अच्छी क्रिस्पी बनेगी ये। और देखिए क्रिस्पी हो गई है, यहाँ पे मैं इनको पलट के दिखाती हूँ आप आपको एक बार। और ये बड़ों को, छोटों को, बड़ों को तो बहुत ही पसंद आती है। आप छोटी भूख बोलिए, स्नैक्स बोलिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी ये। और देखिए हमारी जो चीज़ है वेस्ट भी नहीं होती है, कामयाबी हो जाती है। तो क्योंकि मैं घर में कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करती हूँ गाइस, तो मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अभी मेरी जो दो रोटी भी हैं उनको भी चलिए स्टफिंग कर लेते हैं, और अच्छे से मेरी क्रिस्पी हो जाएगी। ये देखिए ज़्यादा गाइस गर्म हो रहा तो मैंने ना इसे निकाल लिया है। तो यहाँ पे देखिए एकदम कुरकुरे, आप चाय से खाइए या सॉस से खाइए, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो चलिए इनको थोड़ा सा दबा दबा करके अच्छे से इनको क्रिस्पी कर लेना है, और दबाने की ज़रूरत भी नहीं होती है, खुद कढ़ाई में अच्छे से हो जाते हैं ये। तो ऊपर से थोड़ा सा मैं ऑयल और लगा दूँगी हल्के से, जिससे कि क्रिस्पी हो जाए गाइस ये। तो यहाँ पे, और जो इसके अंदर मटर है ना गाइस, जब हम फ्ले स्लो फ्लेम पे करते हैं, सॉरी गाइस। तो यहाँ पे ना अच्छे से पक जाती है वो। तो चलिए दूसरी भी स्टफिंग कर लेते हैं। यहाँ पे दूसरी मैंने रेडी कर ली अपनी जो मेरी रोटी थी, यहाँ पे ये हो गया हमारा रेडी। तो इस रेसिपी का नाम मैं बोलूँगी roti sandwich. तो यहाँ पे फिर प्रोसेस कर लेते हैं, सेकंड प्रोसेस कर लेते हैं यहाँ पे। फिर इसको रोटी को ऐसे ही रखूँगी मैं बीच पे स्टफिंग भर के यहाँ पे। तो उनको अच्छा सा प्रेस इसलिए करूँ क्योंकि रोटी चिपक जाए अंदर से आलू से। तो चलिए यहाँ पे भी रेडी हो गया मेरा। तो चलिए मैं निकाल लेती हूँ सबको, और बच्चों को लग रही थी भूख और गाइस बिल्कुल भी मन नहीं था कुछ करने का। तो ज़रूर बताना गाइस कैसी लगी आज की मेरी रेसिपी, सिंपल सी है। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ खोल करके रोटी को, ऊपर की परत ना कितनी क्रिस्पी है, बहुत यम्मी टेस्टी लगती है गाइस। और बिना सॉस के भी आप इसको खा सकते हो। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना। और तो ज़रूर बताइए गाइस कैसी मेरी आज की रेसिपी लगी। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, एकदम पास से दिखाती हूँ मैं आपको। तो तब तक के लिए दीजिए मुझे, तब तक के लिए बाय बाय।